Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे मैथ्स के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो Exam में पूछे जाते हैं। दोस्तों जैसे कि मैं आपको बता दूं, RAILWAY का Exam होने वाला है, तो अब हम जो क्वेश्चन अपलोड करेंगे वो RAILWAY से संबंधित क्वेश्चन होंगे आपके सारे। ठीक है दोस्तों, RAILWAY से संबंधित क्वेश्चन है, आप RAILWAY की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। पसंद आए दोस्तों तो दोस्तों में भी शेयर करना। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन पर दिया गया है, पच्चीस वस्तुओं का क्रय मूल्य बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या है। ठीक है दोस्तों, यदि आपने कोई भी Exam दिया है तो आपको पता होगा इस टाइप के क्वेश्चन Exam में पूछे जाते हैं। तो इन्हें करने का क्या तरीका रहता है, एक से दो सेकंड में आपको ट्रिक पता होनी चाहिए। ट्रिक यदि आपको पता है तो आप चुटकियों में सोल्व कर देंगे। देखिए क्या होता है, प्रतिशत प्रतिशत लाभ प्रतिशत लाभ या हानि बराबर यदि आपसे पूछा गया है लाभ या हानि, तो इसकी ट्रिक होती है लाभ या हानि बराबर की क्रय वस्तु लिखना है, क्रय वस्तु, क्रय वस्तु में से दोस्तों आपको माइनस कर देना है विक्रय वस्तु को। क्या करना है, विक्रय वस्तु को माइनस कर दीजिए। और डिवाइड में क्या रखना है दोस्तों, विक्रय वस्तु को माइनस किया है, डिवाइड में आपको विक्रय वस्तु ही रखना है, विक्रय वस्तु इंटू कर देना है हंड्रेड। ये दोस्तों आपकी ट्रिक है, फॉर्मूला कह लीजिए चाहे ट्रिक कह लीजिए, इसी से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, पच्चीस वस्तुओं का क्रय मूल्य बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, मतलब क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों बराबर हैं, ये आपसे पूछा जाएगा। तो क्रय वस्तु में से विक्रय वस्तु को घटा दीजिए और विक्रय वस्तु से डिवाइड कर दीजिए इंटू हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसे कैसे सॉल्व करना है। क्रय वस्तु क्या दिया गया है, क्रय वस्तु दिया गया है दोस्तों आपको पच्चीस, तो पच्चीस ले लेंगे, पच्चीस ले लिया, माइनस विक्रय कितना दे रखा है बीस, तो बीस ले लेंगे, डिवाइड करते विक्रय वस्तु तो बीस दिया है तो बीस ले लेंगे, इंटू क्या कर देना दोस्तों हंड्रेड कर देना है। ठीक है, अब देखिए पच्चीस में से बीस चला जाएगा, पाँच बचेगा, डिवाइड में दोस्तों आपका बीस रहेगा, इंटू आपका हंड्रेड रहेगा। बीस से, से काट दीजिए, कितनी बार जाएगा, पाँच बारी जाएगा, और पाँच का पाँच जब मल्टीप्लाई कर देंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस प्रतिशत। ठीक है, अब पूछा गया है लाभ या हानि प्रतिशत क्या है, तो अब पच्चीस परसेंट का क्या होता है दोस्तों, लाभ होता है। आप कहेंगे हानि, तो दोस्तों यदि माइनस में निकल के आता पच्चीस तो आपकी हानि होती, लेकिन प्लस में निकल के आया है तो ये क्या हुआ दोस्तों, आपका लाभ हुआ है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। जब भी दोस्तों आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए, क्रय वस्तु विक्रय वस्तु के बराबर है तो लाभ या हानि पूछा जाए, तो क्रय वस्तु में से विक्रय को माइनस कर दो और विक्रय से डिवाइड कर दो इंटू हंड्रेड, दोस्तों आपका आंसर आ गया होगा। यदि इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट रह गया है तो अगले क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तीन सौ साठ वस्तुओं का क्रय मूल्य चार सौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या है। ठीक है दोस्तों, फिर से लिख देता हूं जो आपको फॉर्मूला था, प्रतिशत लाभ या हानि बराबर क्या दे रखा है, क्रय वस्तु क्रय वस्तु में से क्या करेंगे दोस्तों, विक्रय वस्तु को माइनस कर देंगे, माइनस विक्रय वस्तु। डिवाइड कितने से करना है, डिवाइड करना है आपको विक्रय वस्तु से, इंटू कर देना आपको हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, ये आपने लगा दिया दोस्तों, आपका आंसर आ गया। आप देखिए क्रय वस्तु क्या है, क्रय वस्तु आपकी तीन सौ साठ, तीन सौ साठ लिख लिया, माइनस विक्रय वस्तु कितनी आपकी चार सौ, चार सौ लिख लिया, डिवाइड में क्या करेंगे चार सौ, विक्रय वस्तु लिखना है मतलब चार सौ लिखना है, इंटू क्या कर देना दोस्तों आपको हंड्रेड कर देना। आप देखिए तीन सौ साठ प्लस का है, चार सौ माइनस का है, तो तीन सौ साठ प्लस में से चार सौ माइनस कटेगा तो क्या बचेगा दोस्तों, माइनस का बचेगा। कितना बचेगा, माइनस का चालीस बचेगा, माइनस का चालीस डिवाइड में क्या आपका चार सौ इंटू का हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, चार से काटेंगे चालीस को तो कितनी बारी जाएगा, दस बारी चला जाएगा, लेकिन किसमें जाएगा, माइनस में दे रखा है तो माइनस में आंसर आएगा। तो माइनस में आया इसका मतलब क्या है, हानि। यदि प्लस में आता तो उसका मतलब क्या है, लाभ। हानि आएगी दोस्तों माइनस में, प्लस में आएगा तो लाभ हुआ है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको पूछा जाए, क्रय वस्तु और विक्रय वस्तु बराबर है, उसमें लाभ हानि पूछा जाएगा तो क्या करना है, लाभ हानि निकालने के लिए क्रय वस्तु में से विक्रय वस्तु को माइनस कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए इस विक्रय वस्तु से, इंटू कर दीजिए हंड्रेड, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो उसे आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। आप देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तीन क्रमांगत संख्याओं का योग 18 है तो अगली तीन क्रमांगत संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। देखिए तीन क्रमांगत संख्याओं का योग कितना है, 18, और अगली तीन क्रमांगत संख्याओं का योग पूछा गया, इसका मतलब कितनी संख्या है टोटल, छह संख्या है, मतलब एक दो तीन चार पाँच छह संख्या है टोटल। और पहली तीन मतलब तीन क्रमांगत संख्याओं का योग कितना दे रखा है, अठारह, मतलब ये पहली, दूसरी और तीसरी, इन तीन संख्याओं का योग कितना दे रखा है दोस्तों, अठारह दे रखा है। तो अगली तीन संख्याओं का योग क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। इन तीन संख्याओं का योग अठारह है, तो तीन संख्याओं का योग अठारह तो तीन से ही क्या कर दीजिए डिवाइड, कितनी बार चला जाएगा, तीन छः अठारह, छः बार चला जाएगा। तो जो डिवाइड करने के बाद आता है वो आता है दोस्तों आपकी बीच वाली संख्या। इन तीनों संख्याओं में बीच वाली संख्या क्या होगी, छः होगी। जो डिवाइड करने के बाद आएगा वो होती है आपकी बीच वाली संख्या। तो क्रमांगत संख्याओं की बात हुई तो इससे पहले क्या आएगा, क्रमांगत में पाँच आएगा, इसके बाद क्या आएगा, सात आएगा। क्रमांगत संख्या है तो क्रमांगत चलेंगे, सात के बाद क्या आएगा, यहाँ पर आठ आएगा, यहाँ नौ आएगा, यहाँ दस आएगा। तो इन देखिए छः सात और पाँच का योग कितना हो गया, अठारह, पाँच और छः ग्यारह, सात कितना हो गया, अठारह हो गया। डिवाइड करने के बाद जो संख्या आती है वो बीच वाली आती है। ठीक है दोस्तों, इन तीन संख्याओं का योग आपसे पूछा गया है क्या होगा, इनका आप योग कर दीजिए, दस और नौ उन्नीस हो जाएगा और आठ आपका कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। तो इन तीन संख्याओं का योग कितना है, सत्ताईस, सही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा Exam में, तो उसे भी आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, चार की पावर इकसठ, चार की पावर बासठ, चार की पावर तिरसठ, पावर चौंसठ और पैंसठ किससे विभाजित होगा? मतलब चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से किसी संख्या से विभाजित होगा। तो चलिए पहले से सॉल्व कर लेते हैं। संख्या कितनी दी गई है आपको? संख्या दी गई चार की पावर इकसठ प्लस चार की पावर बासठ प्लस चार की पावर तिरसठ प्लस चार की पावर चौंसठ और चार की पावर आपको क्या दिया गया है, पैंसठ दिया गया है। इनमें से क्या करेंगे दोस्तों, सब में से क्या होगा, चार की पावर इकसठ को कॉमन ले लेंगे, मतलब बाहर ले लेंगे। चार की पावर इकसठ को हमने कॉमन ले लिया, क्या बचेगा यहाँ पर आपका एक बचेगा, एक बचा, प्लस यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा चार, प्लस यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा चार की पावर दो, चार की पावर दो बचेगा। दोस्तों यहाँ पर चार की पावर एक बचेगा तो एक लिखिए चाहे मत लिखिए, चलो लिख देते हैं, ठीक है। प्लस यहाँ चार की पावर तीन बचेगा, प्लस यहाँ चार की पावर चार बचेगा। अब देखिए चार की पावर कॉमन बाहर चल रही है पहले से, यहाँ एक हो गया, प्लस चार की पावर एक चार ही रहेगा, प्लस चार की पावर दो चार चौके सोलह हो जाएगा, प्लस चार की पावर तीन मतलब क्यू चौंसठ हो जाएगा, और चार की पावर चार हो जाएगा दोस्तों आपका दो सौ छप्पन। कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन हो जाएगा। अब आप इन सबको प्लस कर लीजिए, क्योंकि प्लस का साइन दे रखा है, तो चार की पावर इकसठ हमारा बाहर चल रहा है। इन सबको जब हम प्लस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीन सौ इकतालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ इकतालीस, ठीक है। अब देखिए इधर कर लेते हैं, चार की पावर इकसठ आपकी बाहर चल रही है, मल्टीप्लाई में कितना दे रखा है, तीन सौ इकतालीस दे रखा है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए आपका कितना निकल के आया, तीन सौ इकतालीस। तो इस तीन सौ इकतालीस को जो संख्या डिवाइड कर देगी इनमें से पूरा पूरा, वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तीन से डिवाइड करके देख लीजिए, तीन एकम तीन कट जाएगा, चार बचेगा, फिर से तीन एकम तीन कट जाएगा, मतलब ग्यारह बारी कट जाएगा, फिर एक बचेगा, फिर ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह तीन से पूरा पूरा नहीं कटेगा, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। पाँच से भी नहीं कटेगा, लास्ट में इकतालीस आ रहा है। ग्यारह से काट के देखते हैं, ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा, ग्यारह तिया ग्यारह से काट के देख लेते हैं, ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा और एक बचेगा तो ग्यारह एकम ग्यारह, मत इसका मतलब क्या हुआ, ग्यारह से ये पूरी संख्या कट गई तो ग्यारह ही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। सत्रह से काट के देखेंगे, सत्रह दूनी चौंतीस कट जाएगा, लेकिन एक बचेगा तो पूरा पूरा सत्रह से भी नहीं कटेगा, तो ग्यारह से पूरा पूरा कट गया, इसका मतलब क्या है दोस्तों, ग्यारह ही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो संख्या पूरा पूरा डिवाइड कर देगी, ऑप्शन में आप चेक कर लीजिए, जो भी संख्या ऑप्शन में से आपकी पूरा पूरा इस संख्या को डिवाइड कर देगी वही आपका आंसर हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।